समस्कार दोस्तों स्वागत है आप सब का आपके अपने चैनल G.O.E.H.T. यानि की घरे लूपाय सरल तरीके में दोस्तों जो बाल पक जाता है सफेद हो जाता है आप सबी को पता है कि अगर आपकी एज नहीं होई है और एज नहीं होने से पहले ही अगर आपके बाल सफेद हो जाते हैं तो खुद ही अच्छा फिल नहीं होता है एक उम्र होने के बाद बाल सफेद हो तो देखने में अच् जिससे कि हमारा जो बाल है, वो कुछ समय के लिए तो हमें लगता है कि काला हो गया, लेकिन उसके साइड इसेक्ट हमारे बालों पर बहुत होते हैं, और धीरे धीरे हमारे बाल डैमेज भी हो जाते हैं, तो जैसे कि मैं आप सभी को अपने जो चैनल है, अपने वीडियो में आप सभी को बताती हूँ, घरेलू तरीका, तो वही घरेलू तरीका मैं आज आप सभी को बताने वाली हूँ, घरेली चीज़े के साथ ले, वो सारे घरेलू चीज़े आपके घर में मौझूद हैं, बहुत आसानी से मिल जाती हैं, तो उन सारी घरेलू चीज़ों से हम बना दोस्तों थाकि आपको सही से पता चल सके कि इसे हमें बनाना कैसे है और इसका इस्तेमाल हमें कैसे करना है क्योंकि बनाना जान गए और इस्तेमाल करना सही से नहीं जाने तो कोई भी एफेक्ट नहीं होगा इसका आपके बालों पे तो इस वीडियो को लाज तक देखिएगा सही से समझेगा ताकि आपको कोई भी डाउट नह रह जाए जैसा कि आप सभी जानते हैं मैंने लिखा था कि कॉफी में मिलानी है ये चीजे तो हमें चाहिए सबसे पहले मीडियम लेंथ हेर के लिए मैं आपको बता रही हूँ medium length hair के लिए हमें चाहिए दो चम्मच coffee powder तो ये हमने ले लिया है दोस्तों दो चम्मच coffee powder जैसा कि आप सभी के घर में ये coffee powder होता है और coffee powder जो है दोस्तों मैं आपको पता दूँ कि इसमें antioxidant होता है और इसमें ओमेवगा भी होता है जो आपके बालों के लिए बहुत अच्छा होता है आपके बालों को color देता है और ये coffee rich होता है fatty acid से भी तो इसमें हमने ले लिया है दो चम्मच coffee powder और इसी के अनुपात में हम दो चम्मच डालने वाले हैं cocoa powder तो ये medium length के लिए दोस्तों अगर आपके बाल जाड़ा बड़े हैं तो आप इसको दो के बज़ा 4-4 चम्मच भी कर सकते हैं तो ये हमने ले लिए 2 चम्मच इसके बाब जो अगली चीज डालनी है दोस्तों वो है ये और ये है दोस्तों चाय पत्ती का पानी चाय पत्ती को देखिए हमने खोला लिया है और इसका इस तरीके से पानी हमने बना लिया है ये देख रहे हैं कितना अच्छा काला पानी बना हुआ है तो ये पानी को हमें छान लेना है और उसके बार हमें ये जो मिक्स्चर है इसके अंदर इस्तिमाल करना है। हमें सबसे पहले ये coffee को और cocoa powder cocoa powder दोस्तों chocolate बनाने में इस्तिमाल किया जाता है और आपको easily मिल जाता है आप बोलेंगे cocoa powder हमें चाहिए तो ये cocoa powder आपको easily shop है मिल जाए रहा। अगर cocoa powder आपके पास नहीं है तो आप क्या करेंगे कि आप इसको skip कर दीजे, आप इसको छोड़ दीजे, सिर्फ कॉफी में बना के लगाईए, लेकिन अगर साथ में कोको पॉडर डालेंगे तो आपको और भी जादा इसका बढ़िया रिजर्ट मिलेगा, तो इसलिए मैंने आपको बोला है कि इसमें कोको पॉडर भी इस्तिमा कि कैसा ये हमारा हो रहा है, ये देखिए, दो चम्मच हमने डाला है, दो बड़ा चम्मच हैं, आप देखिए, मेरे कितने बड़े चम्मच हैं, ये देखिए, काफी बड़ा चम्मच है, तो ये दो चम्मच हमने पानी डाला है, इसको बहुत अच्छे तरीके से, बहुत अ अच्छे तरीके से गोल लेना है, इसमें अब हमें एक और चीज डालनी है, इसको गोल लेते हैं अच्छे तरीके से, फिर मैं आपको बताती हूं कि वो कौन सी चीज है, जो इसमें आप मिलाएंगे, ये दीखें, बहुत बढ़ियां से हमने गोल लिया है, और इसकी सुगंध तो इतनी अच्छी आ रही है, जैसे लग रहा है कि कॉफी ही बन गई है हमारे लिए, बहुत बढ़ियां सुगंध इसकी आ रही है, तो ये दीखें, अबने बहुत अच्छे तरीके से इसको गोल लिया है, अगली चीज हम इसमें जो डालने वाले हैं दोस्तों, वो हैं कंडिशनर आप कोई सबी ले सकते हैं, ये देखें, मैं इसमें कंडिशनर डाल रही हूँ, ये देखें, ये पूरा उपर भरके मैं कंडिशनर डाल रही हूँ, दो चमच इसमें कंडिशनर अड़ करें, ये देखें, दो चमच कंडिशनर इसमें अड़ करें, और ये ऐसा लग रहा है जैसे आप इसमें क्रीम डाल रहे हो इस कॉफी के अंदर क्रीम लेकिन दोस्तों यह आपको ऐसा महसूस हो रहा है लेकिन जब आप इसका इस्तिमाल करेंगे जैसा कि मैं आपको बताऊंगी कैसे इस्तिमाल करना है तो इसको आपको पता ही नहीं चलेगा आपके ब बहुत बढ़ियां रिजनल देगा आपके बालों को, यह देखें, खूब बढ़ियां से इसको गोल लीजिए, बहुत अच्छे तरीके से इसको गोल लीजिए, खूब अच्छे तरीके से देखें, गोल लीजिए, एकदम देखें, कितना बढ़ियां से यह देखें, कितना ब लगाना कैसे चलिए वो बताते हैं तो दोस्तों इस तरह का देखिए हमें लेना है एक कॉटन ये देखिए ये देखिए दोस्तों इस तरह से हमें कॉटन लेना है और समझ लीजिए कि आपका ये बाल का एरिया है पूरा बाल है तो ये हमने कॉटन में ये देखिए कॉटन मे करकर के एक एक सेशन करकर के हमें इस तरीके से अच्छे से शारे सेशन में लगा लेने हैं इस तरीके से इस तरीके से हमें सारे सेशन में लगा लेने हैं दोस्तों ऐसे करके हमें इस तरीके से सारे बालों के जो छोटे छोटे पार्ट करके हमें सारे बालों में अच्छे तरी धौकू करें लगा लिए इस पर साथे मुच्ची आवि यहीं डीजाभी गें सिर्फ और सिर्फ आप साधे पानी से धो लीजेगा और अगर आप चाहते हैं कि ये जो आपका कलर चढ़ा हुआ है ब्लैक कलर आपका हुआ है और चाहते हैं कि ये ब्लैक कलर आपका जल्दी न छूटे तो इसके लिए आप एक काम और कर सकते हैं कि जब आप साधे पानी से बाल धो लें उसके बाद आप आधे 1 मगगा पानी लें एक मगगे पानी में apple cider vinegar डाल करके और उससे अपने बालों को अछी तरह से डहो लें और देखेंगे कि आपका जो कलर है वो बिलकुल लॉक हो जाएगा और आपका कलर जल्दी हटेगा नहीं बालों पे बहुत दिनों तक बना रहेगा और इसी तरह से ही आप इसका हमेशा इस्तेमाल करेंगे तो आपके बाल जो सफेद हो गये हैं वो धीरे-धीरे काले हो जाए जिससे आपके बाल बहुत साइनिंग और बहुत अच्छे हो जाएंगे और बाल का जड़ना तूटना इस सब चीजे बंद हो जाएंगे और आपके बाल कभी सफेद ही नहीं होंगे तो इस तरीके से जिनके बाल काले हैं वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और जिनके बाल सफेद हो गया है उनके लिए तो ये है ही तो दोस्तों आसा करते हैं आपकी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीर इसे लाइक करिए और जो ज़रूरत मंध ज़रूरत है इस वीडियो को देखने की उन्हें जरूर शेयर करें दोस्तों ताकि अगली बार नहीं वीडियो म और इसे श्यार करें नमस्कार दोड़को